जय हिंद दोस्तों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को प्राचीन भारतीय इतिहास का ये आठवां टॉपिक रहेगा, जिसका नाम रहेगा बच्चों शैव धर्म। इसके पहले हमने बौद्ध धर्म के विषय में बताया, आज हम जो है शैव धर्म के बारे में बताएंगे। दोस्तों, यह वीडियो कंपटीशन एग्जाम के लिए, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंस रहेगा और इंटर के विद्यार्थियों के लिए और हाई स्कूल के विद्यार्थियों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा। तो चलिए देखते हैं शैव धर्म के विषय में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। देखो, जैसे नाम नाम से लग रहा है शैव यानी शिव, भगवान शिव की पूजा करने वालों को बच्चों क्या कहते हैं, शैव धर्म कहा जाता है। ठीक है, आप लोग जानते हो भगवान शंकर की इस समय चल रहा है जो है मलमास चल रहा है, यानी सावन चल रहा है। भगवान शिव के लोग दर्शन करने के लिए, जल चढ़ाने के लिए जा रहे हैं, तो आप लोग समझ गए होंगे भगवान शंकर को। ठीक है, देखो बच्चों, भगवान शिव की पूजा करने वालों को शैव एवं शिव से संबंधित धर्म को क्या कहा जाता है, शैव धर्म कहा जाता है। शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक पुरातात्विक जो, जो खुदाई से होता है, खुदाई से प्राप्त होता है। शिवलिंग उपासना यानी शिव की पूजा करना, शिवलिंग की उपासना करना, पूजा पाठ करना। शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के जो है अवशेषों से जो है मिलता है दोस्तों। ठीक है, और ऋग्वेद में शिव के लिए रुद्र, ऋग्वेद जानते हैं बच्चों, ये सबसे पूरा प्राचीन वेद कौन सा है, ऋग्वेद है। वेदों की संख्या कितनी है, जो है चार है। तो गायत्री मंत्र किस वेद से लिया गया है, ऋग्वेद से लिया गया है। और ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। ऋषि ऋग्वेद ऋषि ऋचाएँ, ऋचाएँ मीन्स होता है मंत्र। ऋग्वेद में मंत्र संबंधी वर्णन किया गया है। तो ऋग्वेद में शिव के लिए रुद्र नामक देवता का उल्लेख है मिलता है। किसका मिलता है, रुद्र नामक देवता का उल्लेख मिलता है। अथर्ववेद आप लोग बच्चों जानते हो, अथर्ववेद जिसमें जादू टोना, भूत प्रेत, ये सब चीज़ें अथर्ववेद में मिलता है। तो अथर्ववेद में शिव को जो है भव, सर्व, पशुपति एवं भूपति कहा गया है, यानी इन नामों से जो है अथर्ववेद में जो है जानते हैं। देखो बच्चों, लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन जो है मत्स्य पुराण में मिलता है। लिंग पूजा, जो लिंग की पूजा होती है, इसका स्पष्ट जो वर्णन मिलता है मत्स्य पुराण में मिलता है। मत्स्य पुराण जानते हैं बच्चों, ये जिसमें भगवान विष्णु ने जो है अठारह पुराणों में मत्स्य पुराण भी एक पुराण है, जिसमें भगवान विष्णु ने मछली का अवतार जो है ग्रहण किया था। देखो, महाभारत ये सबसे सबसे विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। महाभारत के अनुशासन पर्व से भी लिंग पूजा का वर्णन हमें मिलता है। महाभारत की रचना किसने की थी बच्चों, वेद वेद व्यास ने जो है की थी। चलिए, इतनी जानकारी आप लोगों को होना चाहिए, छोटी मोटी जानकारियाँ। देखो, रुद्र के पत्नी के रूप में पार्वती का नाम, पार्वती आप जानते हो शंकर भगवान की पत्नी का नाम पार्वती था। तो रुद्र के पत्नी के रूप में पार्वती का नाम तैत्तिरीय अरण्यक में जो है मिलता है। शिव की पत्नी की जो है सौम्य रूप है पद्मा, पार्वती, उमा, गौरी एवं भैरवी, ये सब इनका नाम है। वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है। कौन कौन, पशुपत जो है, कापलिक है, कालामुख है और लिंगायत।
पशुपत पशुपत संप्रदाय शैवों को जो है सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय है। इसके संस्थापक जो है लकुलीश थे, जिन्हें भगवान शिव के अट्ठारह अवतारों में से एक माना जाता है। आगे देखेंगे हम लोग, पशुपत संप्रदाय के अनुयायियों को जो है पंचार्थिक कहा गया है बच्चों। पशुपत संप्रदाय के जो है अनुयायियों को क्या कहा जाता है? पंचार्थिक कहा गया है। इस मत का जो है प्रमुख सैद्धांतिक ग्रंथ है पशुपत सूत्र है। श्रीकर पंडित एक विख्यात पशुपत आचार्य थे और जो है और बच्चों कापालिक संप्रदाय के इष्ट देव भैरव थे। इस संप्रदाय का प्रमुख केंद्र श्री शैल नामक स्थान था। कौन सा स्थान था? श्री शैल नामक जो है स्थान था। और आगे देखेंगे ये क्या है बच्चों, संप्रदाय है संस्थापक। देखो कुछ संप्रदाय है, कुछ संप्रदाय है और उनके जो है संस्थापक है, आप लोग देख लीजिए। जैसे आजीवक संप्रदाय जिसके संस्थापक जो है मखली पुत्र गोसाल, उसके बाद में है घोर अक्रियावादी पूर्ण कश्यप, उसके बाद में है यदृच्छायावाद जिसके संस्थापक आचार्य अजित हैं, भौतिकवादी जिसके संस्थापक जो है पकुध कच्चायन है, और अनिश्वरवादी जिसके संस्थापक संजय वेटलिष्ट पुत्र हैं। कालामुख संप्रदाय के अनुयायियों को जो है शिव पुराण में महाव्रतधर कहा गया है। इस संप्रदाय के लोग नर कपाल में ही भोजन, जल तथा जो है सुरापान करते हैं और साथ ही अपने शरीर पर जो है चिता की भस्म मलते हैं। लिंगायत संप्रदाय दक्षिण में प्रचलित था। दक्षिण बोले तो इंडिया, जैसे मान लीजिए इंडिया है इसके दक्षिण में, तो लिंगायत संप्रदाय दक्षिण में प्रचलित था बच्चों। इन्हें जंगम भी कहा जाता था। इन संप-, इस संप्रदाय के लोग शिवलिंग की जो है उपासना करते थे। आगे देखेंगे शून्य संपादने लिंगायतों का मुख्य धार्मिक ग्रंथ है। शून्य संपादने लिंगायतों का जो है मुख्य धार्मिक ग्रंथ है। बसव पुराण में लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक अल्लभ प्रभु तथा उनके शिष्य जो है बासव को बताया गया है। इस संप्रदाय को जो है वीर शिव संप्रदाय भी कहा जाता है। बासव और उनका भतीजा चन्ना बासव कर्नाटक के कुलचुरी राजाओं के दरबार में रहते थे। जैनों के साथ कठिन संघर्ष के उपरांत उन्होंने अपने मत की जो है स्थापना की थी। उन्होंने जाति प्रथा का कड़ा विरोध किया और उपवास, प्रीतिभोज, तीर्थ यात्रा एवं बलि प्रथा की को जो है अस्वीकार किया, बाल विवाह का विरोध किया और विधवा विवाह की जो है अनुमति दी। दसवीं शताब्दी में जो है मत्स्येंद्र नाथ ने जो है नाथ संप्रदाय की स्थापना की। किस बच्चों? दसवीं शताब्दी में। शताब्दी कितने वर्षों की होती है? सौ वर्षों की। तो दसवीं शताब्दी में मत्स्येंद्र नाथ ने जो है नाथ संप्रदाय की स्थापना की। इस संप्रदाय का व्यापक प्रचार प्रसार बाबा गोरखनाथ के समय में हुआ था। गोरखनाथ ने जो है वर्ण व्यवस्था तथा ब्राह्मणों के विशेषाधिकारों की जो है आलोचना की। उनके द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत को तंत्र कहा जाता है। इसकी सदस्यता बिना जाति भेद सबके लिए खुली थी। दक्षिण भारत में जो है शैव धर्म चालुक्य, राष्ट्रकूट, पल्लव एवं चोलों के समय में वह लोकप्रिय रहा। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखे देखा जाएगा।
पल्लव काल में शैव धर्म का प्रचार प्रसार नयनारों द्वारा जो है किया गया। पल्लव काल में शैव धर्म का प्रचार प्रसार नयनारों द्वारा जो है किया गया। नयनारों संतों की संख्या तिरसठ बताई गई है, जिनमें अप्पार, त्रिज्ञान और समबंदर एवं सुंदर मूर्ति आदि के नाम से उल्लेखनीय है। नोट में देखेंगे हम लोग, नोट इंपॉर्टेंस है। देखो, पशुपतिनाथ मंदिर नेपाल की राजधानी काठमांडू से तीन किलोमीटर उत्तर पश्चिम में बागमती नदी के किनारे देवपाटन गांव में स्थित एक शिव मंदिर है। आप लोग इसको ध्यान दीजिए बच्चों। पशुपतिनाथ मंदिर ये नेपाल की राजधानी, नेपाल की राजधानी कहाँ है? काठमांडू। नेपाल की राजधानी काठमांडू से तीन किलोमीटर उत्तर पश्चिम बागमती नदी के किनारे देवपाटन गांव में स्थित एक शिव मंदिर है। और नेपाल के धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बनने से पहले यह मंदिर राष्ट्रीय देवता भगवान पशुपति नाम का जो है मुख्य निवास माना जाता था। इस मंदिर परिषद को जो है सन उन्नीस सौ उन्यासी में यूनेस्को विश्व सांस्कृतिक विरासत स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया। मुख्य मंदिर का निर्माण जो है वास्तुकला की नेपाली पैगोडा शैली में हुआ है। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया। ये इंपॉर्टेंस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट बच्चों फैक्ट्स। एलोरा का जो है प्रसिद्ध कैलाश मंदिर निर्माण किसने करवाया था? राष्ट्रकूट के शासकों ने जो है करवाया था, राष्ट्रकूटों ने करवाया था। परीक्षाओं में पूछा जाता है। चोल शासक राजराज प्रथम ने जो है तंजौर में प्रसिद्ध राजराजेश्वर शैव मंदिर का जो है निर्माण करवाया, यह भी पूछा जाता है, जिसे बृहदीश्वर मंदिर के नाम से भी जो है जाना जाता है। ठीक है बच्चों, कुषाण शासकों की मुद्राओं पर शिव एवं नंदी का जो है एक साथ अंकन प्राप्त होता है। कुषाण शासकों, कुषाण, कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? कनिष्क, जिसने जो है सोने का सिक्का चलवाया था। कुषाण शासकों की मुद्राओं पर शिव एवं नंदी का जो है एक साथ अंकन प्राप्त होता है। तो बच्चों ये थे शैव, शैव धर्म से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट्स, जिसके विषय में हम लोगों ने जो है विस्तार से चर्चाएं करी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you बच्चों।